दोस्तों बार्वली जी में जी याने जीनियस नहीं होता है जाने क्या है इस बिस्किट का पूरा नाम देश भर में अगर बिस्किट का नाम लिया जाये औस सबकी जबान पर सबसे पहला नाम पार्ली जी का ही आता है 90 के दश्य के बच्चों को तो अपना वो दवर भी याद होगा जब चाय के साथ पार्ली जी का कॉंबिनेशन फेमस हुआ करता था यहां तक कि उस समयं पार्ली पर रहती थी वो आखिर पारले जी में जी का क्या मतलब है वैसे तो लोग पारले जी में दिये गए जी का मतलब जीनियस जानते है लेकिन क्या आप जानते हैं कि जी का असली इस्तिमाल क्यों किया गया था अगर नहीं तो आईए आज हम आपको बता दे ऀस कहानी की शुरुषात पारले के नाम से शुरू होती है आजाधी से पहले पारले जी का नाम गलुको बिसकिट हुआ करदा था यूतिय वीश्व विध के दवरान भारतिया और बृटिश दोनों ही सहिनीकों का ये पसंदिदा बिसकिट हुआ करदा था लेकिन आजादी के बाद ग्लुको बिस्किट का उत्पादम बंद कर दिया गया था दर असल इसे बनाने के लिए गेहू का इस्तेमाल किया जाता था और देश में उस समय अन्नका संकट उत्पन हो गया था जिस कारण इसका उत्पादम बंद कर दिया गया था हाला कि जब दोबारा इसका उत्पादम शुरू हुआ तो कई कमपनिया कमपिटेशन में आ गए खासकर ब्रिटेनियों ने ग्लोकोजडी बिस्किट के जरिये पुरे मार्केट पर कबजा जमाने की कोशिस की उस समय ग्लोको बिस्किट को दोबारा लॉंच किया गया इस समय की इसकी नाम पारले जी रखा गया और कवर पर एक छोटी सी लड़की की फोटो भी लगाई गयी थी बताया जाता ही कि पारले नाम हुंबे के विले पारले से लिया गया था जहां कि हैक्टरी हुआ कर दिती वहीं पारले जी में दिये जी का मतलब ग्लुकोज से था दरसल पारले जी ग्लुकोज बिस्किट है हाला कि साल 2000 में जी का मतलब जीनियस प्रोमोट किया गया था